फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं एकदम बेकरी जैसा same to same butterscotch cake, वो भी घर में। तो फ्रेंड्स, ना कोई अंडा, ना कोई मैदा, ना कोई ओवन, इतना इजी बताऊँगी तो वीडियो में बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, मैंने लिए यहाँ वेनिला रेडीमेड गोदरेज का प्रीमिक्स और ये इसमें आपको कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और bakeries में भी यही यूज़ किया जाता है। के जी केक के लिए कितना प्रीमिक्स यूज़ करना, ये सबको क्वेश्चन आता है। तो फ्रेंड्स, ये कप जो है मैंने 240 ml का कप लिया है और इस कप से वन कप भर के मैं ले रही हूँ। और आप वन के जी बनाना चाहते हैं तो टू कप लेना है। तो फ्रेंड्स, इसकी जो मैंने और थोड़ा सा यहाँ प्रीमिक्स इसलिए लिया है कि हमारे जो कस्टमर है उनको स्पंज बहुत ज़्यादा चाहिए था और क्रीम कम, तो क्रीम की क्वांटिटी कम रख के हमने यहाँ स्पंज बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमने थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है, गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रखनी है। बहुत ही डिटेल के साथ मैं आपको पूरी जानकारी इसमें दे रही हूँ, तो फ्रेंड्स पूरा ध्यान से देखिए और इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। और ये रेडीमेड मिक्स है फ्रेंड्स, आपको इसमें कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। ओनली आपको एक चम्मच ऑयल ऐड करना है और जिस भी फ्लेवर का बना रहे हो वो इसेंस डाल सकते हो और कलर भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ आज butterscotch केक बना रही हूँ, तो यहाँ butterscotch के एक तीन चार बूंद आपको यहाँ इसेंस के डाल लेने हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आज जैसे मैं मिक्स कर रही हूँ, हमारा जो बैटर है वो कितना क्रीमी टेक्सचर में आ रहा है, आप देख सकते हो। तो आज हम butterscotch केक बना रहे हैं, तो मैंने यहाँ लेमन कलर लिया है और ये डाल के अच्छे से मिक्स किया है। आप कलर डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो, आपका जो स्पंज है वो वाइट में आएगा। तो इस तरीके से मैंने मिक्स किया है और एक चम्मच जितना मैंने ऑयल डाला है यहाँ, और इसे भी अच्छे से मिक्स करना है। और कोई झंझट नहीं फ्रेंड्स, इसे गैस के ऊपर ही मैं बेक करने वाली हूँ। और देखिए हमारा क्रीम का टेक्सचर कितना क्रीमी आया है। और मैंने जो टीन लिया है ये कुकर का टीन है फ्रेंड्स, कोई मैंने स्पेशली टीन नहीं बनवाया है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से नॉर्मल पेपर भी आप डाल सकते हो इसमें, अभी मैं तो पेपर नहीं डाल रही हूँ। और बटर पेपर है तो आप बटर पेपर भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो इसे डाल के मैंने इक्वल कर लिया है और एक दो बार इसे टैप करेंगे क्योंकि जो बबल्स है वो अच्छे से निकल जाए। और फ्रेंड्स ये थर्टी मिनट्स में बेक होके रेडी होता है। मैं गैस के ऊपर ही बेक करूँगी। और बर्तन में ये देखिए फ्रेंड्स, बर्तन में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और धीमी आंच करके आपको रखना है। बहुत ही इजी और एकदम आसान तरीके से स्पंज बन के रेडी होगा। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। सबको डाउट रहता है कि स्पंज बनेगा कि क्या होगा, तो इसमें से ऐसे कुछ है ही नहीं कि ये बन के रेडी होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना स्पंजी बनाया है और मैंने यहाँ थर्टी मिनट्स के लिए इसे गैस के ऊपर बेक किया है।
और कितना स्पंजी बन के रेडी हुआ है आप देख सकते हो। अब यहाँ हम तीन लेयर्स में कट कर रही हूँ और यहाँ बनाने वाले हम हाफ़ के जी का केक। तो फ्रेंड्स, आपको क्रीम कम रखनी है और स्पंज ज़्यादा रखना है तो आप तीन लेयर बना लीजिए, नहीं तो दो लेयर बनाएँगे तो भी हाफ़ के जी का केक बन के रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं हम अब आइसिंग की ओर और, मैंने यहाँ थोड़ा सा बेस को क्रीम लगाया है। जो केक है वो बिल्कुल हिले ना और ये केक स्पंज कितना अच्छा बना है आप देख सकते हो, वो बिल्कुल भी नहीं टूट रहा। तो ये आपको इजीली बन जाएगा फ्रेंड्स। डाउट होता है कि नहीं बनेगा, कैसे बनेगा, बस आप बेक करने के लिए रखने के बाद आपको थर्टी मिनट के बाद ही देखना है। शुगर और पानी का मैंने सोक किया है और हाथ लगा के आपको देखना भी है कि ये ज़्यादा सोक तो नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, ये विप क्रीम है और मैंने यहाँ भी विप क्रीम भी बना ली है। और फ्रेंड्स, विप क्रीम की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप जाके ज़रूर देखिएगा। बहुत ही यूज़फुल सी वीडियो है, पूरी टिप्स एंड ट्रिक के साथ मैंने क्रीम कैसे बनाते हैं केक के लिए वो भी बताया है। और यहाँ मैंने क्रीम अच्छे से स्प्रेड करके बटर स्कॉच क्रश डाला है मैंने, और ये डालने से हमारा केक का टेस्ट जो है ना यम्मी आता है फ्रेंड्स। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ choco chips, white white choco chips आपके पास है तो डालिए। बटर स्कॉच में क्रंच डाला जाता है बट क्रंच नहीं है, और इस गर्मी में बहुत ज़्यादा मेल्ट हो रहा है फ्रेंड्स क्रंच और बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा, तो इसे हम केक में नहीं यूज़ कर पाएंगे और एकदम फ्रेश रहते हैं। दो मतलब वो अभी तो इतनी धूप है ना तो अपने आप से वो मेल्ट होने लगते हैं। और सेकंड लेयर रख के इसे भी अच्छे से मैंने शुगर सिप करके क्रीम स्प्रेड करके क्रश डाला है। फ्रेंड्स, इसकी डिज़ाइनिंग जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल होने वाली है और हम इस केक को न्यूट्रल जेल से कवर करने वाले हैं और कैसे करने वाले हैं वो भी मैं दिखाने वाली हूँ। फ्रेंड्स, थर्ड लेयर रख के इस तरीके से शुगर सिप करना है और थोड़ी थोड़ी क्रीम डाल के क्रम कोटिंग करनी है। और फ्रेंड्स, क्रीम के बारे में भी थोड़ा मैं बता देती हूँ आपको। जो केक की क्रीम है और कौन सी भी कंपनी की आप ले सकते हो, वो चिल्ड होनी चाहिए और आपका जो बीटर है वो 300 वैट का होना चाहिए, तभी वो अच्छे से बीट होता है, क्रीम आपकी परफेक्ट बनती है। इसके अलावा आप उससे कम का वैट का यूज़ करेंगे जो हो जाएगी क्रीम, बट जो क्रीम है वो मेल्ट होने लगती है, तो इसका पूरा ध्यान रख के आपका बीटर भी और क्रीम भी चिल्ड होनी चाहिए, ठंडी होनी चाहिए। और आप लिक्विड फॉर्म में आने के बाद उसे बीट कर सकते हो और बाद में आपकी क्रीम बन के रेडी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने पूरे केक की क्रम कोटिंग की है, थोड़ी थोड़ी से मैंने इसी की क्रम कोटिंग की है। अब मैंने लिया है यहाँ थोड़ा थोड़ा क्रीम लेना है आपको, ज़्यादा क्रीम नहीं मैं यहाँ यूज़ की हूँ। पहले क्रम कोटिंग करनी है, बाद में पूरे केक की आइसिंग करनी है थोड़े थोड़े क्रीम से। इससे क्या होता है, आपका जो केक का फिनिशिंग है वो परफेक्टली आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा क्रीम लेके इस तरीके से पूरी केक की साइड से आइसिंग की हूँ और ऊपर के साइड में मैंने थोड़ा सा ही क्रीम यूज़ किया है, ज़्यादा नहीं। तो फ्रेंड्स, हमारे जो कस्टमर थे उनको कम क्रीम और स्पंज ज़्यादा चाहिए था, हमने यहाँ स्पंज ज़्यादा रख के कम क्रीम में इस केक को जितना हो सके उतना मैंने इसमें कम क्रीम यूज़ किए हैं। तो इस तरीके से मैंने ये हाफ़ के जी केक बना के रेडी किया है। अब मैंने इसकी पूरी आइसिंग होने के बाद स्क्रैपर लेके स्क्रैपर से इस तरीके से गोल घुमाना है। एकदम bakery style हमारा केक बन के रेडी होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने आइसिंग की है। ये है Cake gel, न्यूट्रल जेल बोला जाता है फ्रेंड्स इसे। और अब हम न्यूट्रल जेल से केक को कवर करने वाले हैं। तो यहाँ मैं दो या तीन या चार चम्मच आपको जितना चाहिए उतना आपको लेना है। और ये गाढ़ा रहता है फ्रेंड्स, इसमें पानी डाल के अच्छे से मिक्स करना है और इसमें कलर भी ऐड कर सकते हो आप। तो यहाँ मैं आज बटर स्कॉच फ्लेवर में बना रही हूँ तो यहाँ मैं कलर डालने वाली हूँ केसरी कलर। और बटर स्कॉच केक में यही ज़्यादा कलर यूज़ हो जाता है। तो मैंने एक बूंद डाला है जेल फूड कलर का, जो केक के लिए कलर्स आते हैं। तो इसे डाल के अच्छे से मिक्स किया है। ये गाढ़ा है, देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। न्यूट्रल जेल का केक बहुत ही अच्छा लगता है खाने में भी और ज़्यादा करके अट्रैक्टिव बनता है। और आप bakeries में भी ज़्यादा देखना कि ये पैचुला मैंने लिया है और न्यूट्रल जेल पैपिंग बैग में भर के लिया है। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ न्यूट्रल जेल से पूरे केक को कवर करेंगे। जो ओ एच पी सीट है ना फ्रेंड्स, उसका भी ले सकते हो आप। और मैंने जो कपड़े में आता है ना ओ एच पी सीट जैसे, वो यूज़ करने वाली हूँ इसके ऊपर और आपको स्प्रेड करके दिखाने वाली हूँ एकदम बेकरी जैसा। आपके केक में फिनिशिंग नहीं आती हो तो आप ये यूज़ कर सकते हो ओ एच पी सीट, ये बहुत ही यूज़फुल सी है फ्रेंड्स। और इसके जगह आप ए टी एम भी यूज़ कर सकते हो फिनिशिंग में। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरीके से केक को थोड़ा थोड़ा उठा के आपको न्यूट्रल जेल पूरा डाल लेना है। बीच में भी इस तरीके से डालना है और साइड में भी थोड़ा सा उठा के डालना है। इससे क्या होता है, आपका जो न्यूट्रल जेल है सब जगह जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कमाल मैंने लिया है ये ओ एच पी सीट जैसे कपड़े में आती है ना, वही है ये। और देखिए एकदम हमारा केक जो है एकदम परफेक्टली न्यूट्रल जेल से कवर हुआ है और क्रीम और न्यूट्रल जेल बिल्कुल भी मिक्स नहीं हुआ है। और bakeries में भी ऐसे ही बनाते हैं। और न्यूट्रल जेल जो है डालने के बाद केक में ना बहुत ही अलग सी एक शाइन आती है। तो bakeries में आप हमेशा देखना कि न्यूट्रल जेल से कवर किया हुआ ही केक ज़्यादा रखते हैं। तो इस तरीके से मैंने केक को कंप्लीट किया है। और जहाँ भी आपकी क्रीम दिख रही है, मतलब वाइट वाइट दिख रहा है केक, वहाँ आपको न्यूट्रल जेल डाल के अच्छे से स्प्रेड करना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ न्यूट्रल जेल से केक को कवर किया है और इसकी शाइन देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी ब्यूटीफुल है। और मैंने लिया है यहाँ क्रीम और ये Whipped cream है फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सा मिक्स किया है, हाथों से रगड़ना है, ये मेल्ट हो जाती है। और यहाँ देखिए इस तरीके से पाइपिंग बैग में डाल के राउंड राउंड घुमाना है एकदम हल्के हाथों से फ्रेंड्स, और घबराना बिल्कुल भी नहीं है। और जहाँ जहाँ गैप है ना फ्रेंड्स, वहाँ वहाँ आपको इस तरीके से गोल गोल कवर करने हैं।
और देखिए फ्रेंड्स, इसका जो डिज़ाइन है ना एकदम bakery style बनता है, एकदम ब्यूटीफुल सा, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। इसके लिए मैं आपको इसकी डिज़ाइनिंग शेयर कर रही हूँ। अब मैं लूँगी यहाँ टूथपिक और टूथपिक से बहुत ही ब्यूटीफुल सी डिज़ाइनिंग बनने वाली है। आप कैसे भी गोल गोल की डिज़ाइन बना लो, बस इसकी डिज़ाइन जो है वो एकदम परफेक्टली और ब्यूटीफुल बनती है। और मैं ये देखिए फ्रेंड्स, एस के जैसे आपको करते जाना है। तो मैं यहाँ थोड़ा सा गैप रख के कर रही हूँ और ऐसे करने से आपका जो डिज़ाइन है वो एकदम ब्यूटीफुल सी बनती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस इस तरीके से आपको टूथपिक से कर लेना है, जैसे एस के टाइप ऐसे कर लेना है। तो देख सकते हो एकदम बेकरी जैसे, एकदम बेकरी में मिलता है वैसे केक बना रही हूँ मैं। और यहाँ फ्रेंड्स उनको ज़्यादा क्रीम नहीं चाहिए थी तो हम बहुत ज़्यादा डिज़ाइन बनाने वाले हैं नहीं। ऊपर में एक फ्लावर बनाऊँगी मैं। तो आ, मैं सोच रही थी कि कौन सा फ्लावर, एक ही फ्लावर बनाऊँ या कौन सी डिज़ाइन बनाऊँ सोच रही थी। तो मैं, मेरे को जो पसंद आता है <laughs> वही करती हूँ। और मैंने यहाँ Whipped cream डाल दी थी, स्प्रिंग नोज़ल लिया है और ये देखिए ऐसे की, बट मेरे को ये बहुत अच्छा नहीं लगा इसलिए मैंने निकाल दी। जब भी मुझे अच्छा नहीं लगता मैं निकाल देती हूँ। और यहाँ देखिए एक राउंड सा मैंने <laughs> एक बना दिया और ये सुंदर लग रहा था। तो कभी भी मैं केक के बारे में सोचती नहीं, मतलब ये डिज़ाइन ख़राब हो जाएगा, बट डिज़ाइन ख़राब होने के बाद उसे सही करने के लिए भी दिमाग चाहिए होता है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आउटलाइन कर दी, ऊपर में एक फ्लावर रख दिया है और चेरी लगा दी। चेरी बिना हमारा केक का लुक अधूरा है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा केक का लुक बन गया और ये वेपर्स है और ये न्यू बॉक्स है फ्रेंड्स, इसे अभी मैं ओपनिंग कर रही हूँ। और फ्रेंड्स ये लगाने के बाद बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा, इसलिए मैं यहाँ एक दो पीस लगा दूँगी। और ये देखिए कहाँ रखूँ कहाँ रखूँ सोच रही थी कि कैसा अच्छा लगेगा, तो मैंने यहाँ इस तरीके से बीच में इस तरीके से रख दिया है। और जो छोटा सा और निकाल रही थी इसलिए मैं कि इस साइड में रख दूँगी करके, फिर डिज़ाइन ख़राब हो जाएगी ना, इसलिए मैंने छोड़ दिया। तो यहाँ एक इस तरीके से लगा दिया। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, लग रहा है ना एकदम bakery style केक हमारा। तो फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर बताना आपकी राय। और ये देखिए देख के ही मुंह में पानी आ रहा है ना। तरीके से हमारा butterscotch cake बन के रेडी है न्यूट्रल जेल के साथ, एकदम bakery style same to same. तो फ्रेंड्स anniversarycake था तो मैंने यहाँ एनिवर्सरी का टैब लगा दिया है। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी मेरी butterscotch cake की आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। और वीडियो यूज़फुल लगती है तो चैनल को एक लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, भूल जाते हैं लाइक करना, लाइक ज़रूर कीजिए।